दोस्तों, bageshwar dham sarkar में आजकल बहुत ही ज़्यादा इस उपाय की चर्चा है और ये बहुत ही ज़्यादा कारगर सिद्ध हो रहा है। हर कोई इस उपाय के बारे में बता रहा है। तो आपको बहुत ही ज़्यादा लंबे लंबे वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। मैं बहुत ही छोटे रूप में और आसान रूप में आपको बताने जा रही हूँ। वीडियो को अंत तक ज़रूर देख लीजिएगा, तभी आपको ये उपाय समझ में आएगा। वैसे तो ये उपाय बहुत ही आसान है, लेकिन आप एक बार वीडियो देख लेंगे तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा कि आपको करना क्या है। तो दोस्तों, हम में से किसी को धन की आवश्यकता नहीं होती, अगर ऐसा तो हो ही नहीं सकता। हर किसी को धन की आवश्यकता होती है। अगर हमारे पास धन है तो हमें ऐसा लगता है कि हमारे पास जीवन की काफ़ी हद तक की मुश्किलें कम हो गई हैं और बिना धन के हम सभी बेहद लाचार महसूस करने लग जाते हैं। बेहद मुश्किलों का हमें जो सामना करना पड़ जाता है। ज़्यादातर लोग अपने जीवन में कभी ना कभी धन की कमी ज़रूर महसूस किए होंगे। तंत्र शास्त्रों के अनुसार ऐसे बहुत से उपाय बताए गए हैं जिनको करने से धन की कमी दूर हो जाती है। आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसा खास एवं सटीक उपाय बताने जा रहे हैं काली मिर्च से। इस प्रयोग को आपको करना है। आप अपने जीवन से धन की कमी को हमेशा हमेशा के लिए कोसों दूर कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो भी तरीके हम आपको बताते हैं वह भले ही धीरे-धीरे काम करते हैं, पर अगर इसे पूरे विश्वास के साथ किया जाए तो ये बहुत ही चमत्कारी प्रभाव दिखाते हैं। पुराने समय में तो ऐसा चला आ रहा है कि अगर मनुष्य अपने जीवन में किसी भी प्रकार की कठिनाइयों का सामना कर रहा है तो वह शास्त्रों का सहारा लेकर अपने दुख तकलीफों को दूर करता था। तो आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में। दोस्तों, आप जब भी अपने घर से किसी कार्य को करने के लिए निकलते हैं, अपने घर से जब आप बाहर की ओर जाते हैं, वह कार्य धन से संबंधित हो, चाहे नौकरी करने जा रहे हैं या कोई व्यापार या फिर किसी का कर्ज चुकाने जा रहे हैं, तो थोड़ी सी काली मिर्च, ध्यान से सुने, थोड़ी सी काली मिर्च अपने मुख्य दरवाजे पर रख दें और उस पे पैर रखते हुए आप घर से बाहर निकल जाएं। दोस्तों, अगर यह प्रयोग आप निरंतर करने लगें तो आपके बिगड़े हुए कार्य जरूर से जरूर बनने लग जाएंगे तथा आपके व्यापार में दो गुनी नहीं, तीन गुनी नहीं, पूरे आठ गुनी वृद्धि होने लगेगी। ये अभी बहुत ही ज़्यादा प्रयोग में सिद्ध किया जा रहा है। bageshwar dham sarkar में खुद बताया गया है। आप यकीन मानिए, यह जो प्रयोग है वह बहुत ही ज़्यादा लाभकारी सिद्ध होगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर देखा जाए तो इस प्रयोग के टोटके अंदरूनी तरीकों से काम आते हैं, दुर्भाग्य को ये सौभाग्य में बदल देते हैं। दोस्तों, अगर गणेश जी को अगर हर बुधवार के दिन आप मोदक का भोग लगाया जाए तो इससे भी गरीबी दूर हो जाती है। ये मैं दूसरा दू, छोटा सा उपाय बता रही हूँ। अगर आप गणेश जी को हर बुधवार के दिन मोदक का भोग लगाते हैं तो इससे आपकी जन्मों जन्मों की गरीबी, सात पीढ़ी की गरीबी दूर हो जाएगी। क्योंकि जब गणेश जी की कृपा आप पर बनती है तो माँ लक्ष्मी भी आप पर प्रसन्न हो जाती है और आपके घर पर धन की समस्या स्वतः ही दूर हो जाती है। बहुत ही छोटा सा अचूक उपाय है, आप करिएगा ज़रूर। और काली मिर्च का उपाय तो ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और मुझे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा कि आपने ये उपाय अभी तक गुरु जी की कथा में सुना या नहीं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम, जय bageshwar dham. और हाँ, चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर कर दीजिएगा। मेरी आवाज़ पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल सके। जोर से बोलें जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar.